दोस्तों, कभी न कभी आपने नारियल का पानी ज़रूर पिया होगा, लेकिन क्या आपने सोचा चारों तरफ से ये बंद नारियल में पानी कहाँ से आ जाता है? अगर आपको ऐसा लगता है कि यह बारिश के पानी से आता है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको जान के आश्चर्य होगा, यह पानी नारियल के अंदर ही बनता है। दरअसल पौधे अपना भोजन और पानी जड़ के जरिए मिट्टी से प्राप्त करते हैं। नारियल के फलों में जो आप दूधिया पानी देखते हैं, इस तरह के तरल पदार्थ को endosperm कहा जाता है। नारियल के फल में जमा होने वाले ताज़ा दूधिया पानी ही उसका भोजन होता है, जो उसके विकास में पोषण का काम करता है। endosperm अधिकांश फूल पौधों के बीज के अंदर बनने वाला एक ऊतक होता है, जो पौधों का ग्लूकोज माने जाने वाले स्टार्च के रूप में फल को पोषण प्रदान करता है। इस endosperm का उपयोग हम अपने भोजन में पोषक तत्वों के रूप में भी करते हैं। हरे नारियल के प्रारंभिक चरण में पौष्टिक endosperm तरल रूप में होता है। कुछ हफ्तों के बाद इसका तरल रूप मलाईदार ऊतक में बदलना शुरू हो जाता है, जो नारियल के फल की भीतर की सतह पर जमा होने लगता है और जब तक इस ऊतक की नरम परत कठोर बनती है, तब तक ये endosperm ही स्वच्छ नारियल पानी बन चुका होता है। यानी जो आप नारियल का पानी पीते हो वो बेसिकली नारियल का endosperm है।